अंदर आई बैग या आँखों के नीचे सूजन होना मुख्य रूप से आँखों के नीचे फ्लुएट या वसा के जमा होने की वजह से होता है ये तनाव और ठकान का संकेत भी है लेकिन कुछ एजी तरीकों से इस समस्या से छुटकारा पाया जा सकता है कैममाईल या ग्रीन टी बैग को आँखों पर रखने से अंडर आई बैग को ठीक करने में मदद मिलती है आप एक टी बैग को ठंडे पानी में डुबो कर अपनी बंद आँखों के उपर 15 मिनट के लिए रखें दरसल चाय में मौजूर टैनन, कैफीन और ठंडग से सूजन कम होती है साथी डाक सकल्स हों तो वो भी कम हो जाते हैं आई बैग के समस्या को दूर करने के लिए विटामिन E ओयल से रात के समय में सोने से पहले आँखों के आसपास हलके से मसाज करें इसके अलावा स्टील के चमज को फ्रिज में रखें और इसे एकदम ठंड़ा करके आँखों की सूजन वाले हिस्से पर धीरे धीरे लगाएं इससे काफी लाब मिलता है अगर आप अंडर आई बैक की समस्या से परिशान हैं तो आपके फ्रिज में रखा दूद इसमें आपकी काफी मदद कर सकता है बस ठंडे दूद में कॉटन पैट को भिगो कर रखें और फिर उसे अपनी आई बैक्स की जगह पर रखतें इसे 20-30 मिनट के लिए लगाए रखें इससे वाटर रिटेंशन होता है जो आँखों को ठंडक पहुचाता है आलो और खीरे के इस्तमाल से भी आँखों के नीचे की पफिनस को कम किया जा सकता है इसके लिए आलो या खीरे के पतले-पतले स्लाइस कर लें और फिर आँखों पर इन्हें रखें इसके अलावा बराबर मात्रा में आलो और खीरे का रस लगाना भी कारगर होता है हीरे के एंटी-इंफ्लमेशन गुण स्वभाविक रूप से अंडर-आई पफिनस को कम करने में मदद करते हैं नीद की कमी और लगातार मेहनत के बाद धकान की वजह से भी इस तरह की आँखों के नीचे ये सूजन आ जाती है इसके लिए आप नियमित रूप से आँखों की कुछ एक्सेसाइज भी कर सकते हैं और इन सब के अलावा सबसे एहम बात ये भी है कम से कम आठ घंडे की नीचे ज़रूर लें